नमस्कार दोस्तों, A1 technical guide में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह आप एम आई के screen recorder को यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों आजकल एम आई के फ़ोन में साथ ही एक screen recorder भी आ रहा है, उसे हम अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इससे क्या है कि हमें थर्ड पार्टी एप्लीकेशन अपने फ़ोन में इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हम किसी भी थर्ड पार्टी screen recorder को यूज़ ना करें तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि एम आई खुद एक screen recorder आपके फ़ोन के साथ हमें दे रहा है। ये बहुत ही अच्छा screen recorder है। आज के वीडियो में हम जानेंगे इसकी सेटिंग को कैसे आपको कस्टमाइज़ करना है। ओके, सबसे पहले दोस्तों आपको ये screen recorder मिलेगा कहाँ? यहाँ आ रहा है एक टूल्स का फोल्डर, यहाँ आप देख सकते हैं, इसको आपको ओपन करना है। इसमें मिलेगा आपको screen recorder. मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा। आप नीचे देख सकते हैं मेरा जहाँ कर्सर है। अब यहाँ एक छोटा सा आइकन आ रहा है, ये सेटिंग वाला आइकन। ओके, अब आपको इस सेटिंग वाले आइकन के ऊपर क्लिक कर देना है। इसकी settings हमें क्या रखनी है दोस्तों, वो हम इस वीडियो में कंप्लीट जानेंगे। ये आ रहा है रेजोल्यूशन, यहाँ आ रहा है वीडियो पे हायर रेजोल्यूशन लुक शार्पर। एक अच्छी क्वालिटी वीडियो के लिए आप हायर रेजोल्यूशन रख सकते हैं, लेकिन हमें रेजोल्यूशन कितना रखना है, आपको अपने इस screen recorder का रेजोल्यूशन अपने वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर के मुताबिक रखना है। आप वीडियो एडिट किस में करते हैं, जैसे मान लो आप काइन मास्टर के अंदर वीडियो एडिटिंग करते हैं, तो यहाँ पहले तो मैं आपको इसका रेजोल्यूशन बता देता हूँ। यहाँ ये चौबीस सौ एक हज़ार अस्सी आ रहा है। ओके, नीचे बारह सौ अस्सी सात सौ बीस। तो यहाँ कई ऑप्शंस हैं आपके लिए, और काइन मास्टर में देखने के बाद ही यहाँ रेजोल्यूशन सेट करना है, वो अभी मैं आपको बताऊंगा। पहले इसकी सेटिंग मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ आ रहा है वीडियो क्वालिटी सोलह एम बी पी एस। ये क्या होता है दोस्तों कि आप इसमें वीडियो क्वालिटी जितना एम बी पी एस अधिक रखोगे आपके वीडियो का साइज़ उतना ही बड़ा हो जाएगा। यहाँ क्लियर लिखा हुआ है higher quality means bigger file size, आपकी वीडियो का फाइल साइज़ बड़ा हो जाएगा। यहाँ मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ सत्रह एम बी पी एस, आठ एम बी पी एस, इसको भी आपको उसी आपके जो आप अपना वीडियो एडिट करते हैं जिस एप्लीकेशन के अंदर, उसी के मुताबिक रखना है। ओके, अब नीचे आ रहा है ओरिएंटेशन, यहाँ क्लिक करेंगे तो आप पोर्ट्रेट में वीडियो रिकॉर्ड करना चाहते हैं या लैंडस्केप में, आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं, पर मैं आपको रिकमेंड करता हूँ आप इसे ऑटो ही रहने दें। साउंड सोर्स आ रहा है यहाँ पर, इसको ओपन करते हैं। यहाँ आप म्यूट कर दोगे तो कोई आवाज़ रिकॉर्ड नहीं होगी आपके वीडियो में। और नीचे आ रहा है सिस्टम साउंड, और इस पर कर दोगे आप तो सिस्टम की जो साउंड है वही रिकॉर्ड होगी, लेकिन आपको इसे माइक पर रहने देना है। ओके, यहाँ आ रहा है फिक्स फ्रेम रेट, इसको आपको इनेबल रहने देना है।
इस, ये इस तरह भी आपको मिल सकता है, लेकिन आपको इसे इनेबल रखना है। फ्रेम रेट क्या होता है दोस्तों, यहाँ आ रहा है तीस एफ पी एस और चौबीस और पंद्रह। फ्रेम रेट का मतलब होता है, एफ पी एस का मतलब होता है फ्रेम पर सेकंड। जब आप वीडियो रिकॉर्ड करते हैं तो आपके वीडियो में एक सेकंड में कितने फ़ोटो रिकॉर्ड होते हैं, मतलब काफ़ी सारे फ़ोटोज़ को, मतलब बहुत सारे फ़ोटोज़ को गैदर करके ही एक वीडियो बनाया जाता है। एक वीडियो के अंदर बहुत सारे फ़ोटोज़ होते हैं। ओके, तो यहाँ एफ पी एस का मतलब यही होता है, या फ्रेम पर सेकंड मतलब तीस फ़ोटोज़ एक सेकंड के वीडियो में आपके तीस फ़ोटो क्लिक होंगे। ओके, और यहाँ अब मैं बोल रहा था आपको इसकी सेटिंग आपको आपके, अ, वीडियो एडिटिंग एप्लीकेशन के मुताबिक रखनी है। तो यहाँ इसकी रेजुलेशन चौबीस सौ एक हज़ार अस्सी है और वीडियो क्वालिटी सोलह एम बी पी एस और इसका फ्रेम रेट तीस है। ओके, अब मैं यहाँ आपको अपना काइन मास्टर ओपन करके दिखा देता हूँ। चलते हैं अभी यहाँ पर मैं अपने काइन मास्टर में आ जाता हूँ। ओके, ये मेरा काइन मास्टर एप्लीकेशन है। अब इसमें मान लो मैंने किसी एक वीडियो को ओपन कर लिया है। अब इसमें मैं कोई एक वीडियो ले लेता हूँ, या मैं न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक किया और यहाँ से कर देता हूँ मैं क्रिएट। अब यहाँ से मैं कोई एक वीडियो इसमें ले लेता हूँ। ओके, जैसे मैंने इसे ले लिया। ओके, अब जब मैं इसे एक्सपोर्ट करूँगा, ओके, यहाँ आ रहा है एक्सपोर्ट का साइन, और एक्सपोर्ट पर जाएंगे तो इसकी जो वीडियो की सेटिंग है हमारे सामने खुल के आ चुकी है। अब यहाँ देखिए, यहाँ आ रहा है फुल एच डी एक हज़ार अस्सी। ओके, तो वहाँ पर जो फर्स्ट वाली रेजुलेशन थी उससे रहने देना है, मतलब इसमें जो रेजुलेशन आप, सॉरी, उस screen recorder में जो रेजुलेशन आप रखते हैं उसी को आपको इसमें रखना है, वही फ्रेम रेट रखना है और वही यहाँ पर M B P S bit rate रखना है। ओके, इससे क्या होता है, जब आप screen recorder से वीडियो रिकॉर्ड करते हैं वहाँ कुछ एम बी पी एस है और रेजुलेशन कुछ है, और यहाँ पर आप कुछ डाल देते हैं, दोनों में डिफरेंट कर देते हैं, तो इससे आपकी वीडियो की क्वालिटी ख़राब हो सकती है। ओके, मेरा कहने का मतलब ये है, जो settings आप अपने screen recorder के अंदर रखते हैं वही सेटिंग आपको अपने काइन मास्टर में रखनी है, या फिर आप कोई दूसरा जो भी वीडियो एडिटिंग ऐप use करते हैं उसमें सेम सेटिंग आपको रखनी है। Screen recorder में आपका जो बिट रेट, फ्रेम रेट और रेजुलेशन हाई है और यहाँ पर आप उसे लो कर देते हैं, या फिर वहाँ लो है और यहाँ पर आप उसे हाई कर देते हैं, तो आपकी वीडियो की क्वालिटी हंड्रेड परसेंट ख़राब हो जाएगी। ओके, तो यही मैं आपको समझाना चाहता था दोस्तों। और अभी इसमें मैं आपको एक रिकॉर्ड करके और बताऊंगा यहाँ पर। अब मैं फिर से अपने screen recorder के अंदर आ चुका हूँ, जो मेरा Mi का screen recorder है, और फ्रेम रेट, और फिर यहाँ आ रहा है नीचे लॉक स्क्रीन टू एंड। जब आपकी वीडियो कंप्लीट रिकॉर्ड हो जाती है तो आपको स्क्रीन को लॉक कर देना है, ये आपकी रिकॉर्डिंग स्टॉप हो जाएगी। अभी आपको एक इसमें इम्पोर्टेंट सेटिंग बताने वाला हूँ, अभी आपको वीडियो स्किप नहीं करना है। फिर नीचे आना है आपको शो टचेस गेस्चर, इसको आप इनेबल रखेंगे तो जहाँ जहाँ टच करेंगे आपको दिखाई देगा। यहाँ आ रहा है शो बटन टैप्स, ओके, इसको इनेबल रखना है आपको। तो इस तरह दोस्तों आप रेडमी के मोबाइल का जो screen recorder है उससे यूज़ कर सकते हैं। ये एक बहुत ही अच्छा screen recorder है। इससे क्या है कि आपको थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिए दोस्तों, और चैनल को कर लीजिए SUBSCRIBE. आपका एक लाइक हमें बहुत ही मोटिवेट करता है एक नया वीडियो बनाने के लिए। सो प्लीज़ गाइज रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो लाइक ज़रूर कीजिए। वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।